हेलो दोस्तों, मैं हूं पप्पू और आज इस video mein हम जानेंगे vitamin ki kami se hone wale rog। तो यहाँ पर देखिए मैंने बहुत सारे चीज़ें लिख रखा है, तो एक एक चीज़ को आसानी से समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए vitamin a ki kami से हमें होता है दृष्टिहीनता, जिसे हम रतौंधी भी कहते हैं। दृष्टिहीनता को ही हम छिनता भी कह सकते हैं और छिनता और दृष्टिहीनता ना कह करके हम इसे रतौंधी भी कह सकते हैं। ये तीनों का मतलब सेम ही होता है, ठीक है। तो आगे देखिए, विटामिन बी वन की कमी से हमें होता है बेरी बेरी, ध्यान रखिएगा। आगे है विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। vitamin d ki kami से होता है रिकेट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए विटामिन बी टू की कमी से शरीर में सूजन हो जाता है, आंखों में खुजली और जलन होना और त्वचा का फटना, ठीक है। विटामिन बी थ्री की कमी से त्वचा पर दाद होना, ठीक है। आगे देखिए विटामिन बी फाइव की कमी से बाल सफ़ेद होता है, यानी बाल सफ़ेद होना और मंद बुद्धि होना, यानी कम दिमाग काम करना। आगे है विटामिन बी सिक्स की कमी से होता है एनीमिया और त्वचा रोग, यानी चमड़ी वाला रोग। आगे देखिए विटामिन बी सेवन की कमी से लकवा, शरीर में दाग और बालों का गिरना, ठीक है। आगे देखिए विटामिन बी इलेवन की कमी से एनीमिया और पेचिश रोग होता है, ठीक है। vitamin b12 की कमी से एनीमिया और पांडु रोग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर है vitamin E की कमी से त्वचा एवं प्रजनन अंगों को यह स्वस्थ रखता है। मतलब अगर विटामिन ई सेवन हम नहीं करेंगे तो हमारा जो त्वचा है ना और प्रजनन अंग ये स्वस्थ नहीं रहेगा, ये खराब हो जाएगा, ठीक है। और विटामिन के की कमी से रक्त नहीं जमता है। अगर विटामिन के अगर आप सेवन करते हैं तो कहीं पर आपको अगर कट जाता है तो रक्त बहुत ही जल्द जम जाएगा, यानी थका बहुत ही जल्द बन जाएगा। अगर आप विटामिन के का सेवन नहीं करते हैं तो कहीं पर अगर आपको कट जाता है तो जल्दी आपको वहाँ पर रक्त नहीं जमेगा, यानी खून वहाँ पर जल्दी नहीं जमेगा। तो I hope इस video mein आप आसानी से समझ गए होंगे vitamin ki kami se hone wale रोगों का नाम। तो ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।